तो आज की वीडियो है मैंने एक बच्छी की हेर कट की थी उनकी हेर यहां तक थी और इयर लेंज तक मैंने उनका हेर कट किया कैसे किया तब कुछ आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा और किसी का बहुत ज़्यादा हेर फॉल हो रहा है तो उसके लिए भी एक घरेलू करें जो कि मैं अप्लोड करूंगी तो जरूर देखिएगा तो अब आपने चैनल के सब्सक्राइब कर लिए बहुत ही नए नए वीडियो की नोटिफिकर से पहले आप लोग को मिल जाए और लाइक तो भरभून कीजिए तो चली वीडियो स्टार्ट करते हैं तो यह देख शलाना लिया है कि इसमें पानी कर लिए इतना सा एक सेद्ध कप तक पानी ले लिया है इसको धील मैं यह अपर पे कर दिया सका हैँ कर अशूос सौंट Prozent ही चोड़ देना है मतलब अगर आपझने घंच परल अच्छ E उबल जाएगा तो इसका कलर कुछ इस तरीके का हो जाएगा और जब इसका कलर अच्छे से आ जाए इसको अच्छे से उबलने दिए दस से पंदर मिनट तक कि मैं यहां पर इंडेक्शन पर उबाल दियूं आप धिमियाज पर गैस पर उबाल सकते हो तो जब यह उबल जाए तो गैस को आफ कर लो और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए फेस तरीके से आप छनलने की मदश से इसको चान लेकिए और यह जो चीजें हैं प्याज मेथी और लैसम की जो कलिया इसको भी फेकना नहीं है इसको भी आप यूज कर सकते हैं बहुत ही अच्छा वर्क करता है यह अपके बालों के लिए डैंडर्फ के लिए बालों को बहुत ही स्मूद सॉफ्ट बना देता है डैंडर्फ को रिमूं का देता है यह कापी हद तक आपके कांट्रोलार हो जाते हैं यह जरूर ट्राइक किजेगा आपको बहुत अच्छ प्रिजल्ट मिलेगा इससे हमारे घामें जबी भी कुछ डैंडरफ होती है हेर फॉल होने लग जाता है तो हम लोग यही उच करते हैं और पीछने बार यह कुछ ऐसा हो जाएगा इसको निकाल लेना है और इसको अपने बालों में जड़ों में अच्छे से अप्लाई करना है और आधे गंटे के लिए फोर देना है उसके पास आप सैंपू से इसको बॉस कर लोगे जब आप पहली बारी उच करो तब भी आपको पासी अच्छा एफेक्ट मिलेगा इससे ओके तो यह तो होगे हैर फॉल और डैंडरफ के लिए बहुत एफेक्टिवर गाई ज़्यू कर लिजएगा वहां पर मैं अपनी व्लॉग वीडियो अप्लोड करते रहती हूं तो यह बच्ची का हेर कट करना है यह लैंद तक कट करूंगी और इनका लैंद कितना है आप देख सकते हूं प्रण्ट से एकदम सौर्ट बैंक से करने वाली हूं अच्छे से मैं इनके कपड़ों में कटिंग सीट को डाल देती हूं ताकि जब मैं हेर कट करूं तो हेर कट करूं तो इनके कपड़ों के अंदर ना घू स ज़्यादा चुबे ना इंको बने बालों को चूल करऊंगी और अच्छे से सुल जाओंगी जब तक बाल शुलम ना जाएं आप लाट इस हैं अच्छे से एंट ओके तो मैंने सोचे था यहां पर मैं फास्ट कर दो वीडियो को बट अमेरी विव्यूर्स बोलते हैं कि म terrified प्लीज वीडियो को सब्सक्राइब कर लो इंडियान योटूबर प्रीट सिवारी फ़ी लोग बोलते हैं कि मैं चैनल नहीं मिल रहा तो प्लीज इंडियान यूटूबर प्रीट तिवारी चैनल पर जाएए और हमें अपनी इस वाली चैनल के में भी उसका लिंक दी रहती हूं फिर भी आपको द मेरे देवर की बेटी हुई थी जिसका चठियार था तो हम लोग वहां गये थे तो उसका भी व्लॉग मैंने लिया है तो वह व्लॉग मैं अपने उस वाले चैनल पर अफ्लोड करूंगी तो आप लोग मेरे चैनल के साथ बने रहोगे तो आपको बहुत सारे इंट्रेस्ट हमैं यारे जाम लन भी मैं उस्का अफ्ला में और शॉज anderen बनेलों भूट कर दो की काट्श चाहिँ के लिए को थोड़ा थोड़ा पतल पतला सक्सें आई को कर्का से तरीक tre刻 करो क्ट कर रचेछ रच्ची से पिख्ट हो जाएंगी और यहां से ऐसे कट कर दूँगी अब इसी गाइड लाइन के अकॉर्डिंग सारे हेर को राउंड में कट करूँगी इनको इतनी लेंट रहत नहीं थी चार से पांच इंच तक लेंट इन विकलवाई हैं अच्छे चेक कर लेंगे अगर आपको थोड़ा भी अधिक इधार उधार लग रहा है तो आप इस तरीके से करदन जो काके और नीचे से हेर को कट कर सकते हो अब फी थोड़ा सा है यह चुवार को प्कड़ करना है जेते हैं से तो यहां से गाइडलाने हूं को दिखी रही है कि ऐसे किस दुबादा से पकड़ लेढम है Daysungen औप ँसके अक्णे ही सारी हिर्गे इस तरीके से आराम अराम से बिल्कुल भी जल्दी वाजी ना करें, अब इसी तरीके से सारे गाइडलेन लेके आपको हेर को कट करना है, इस साइड के भी हेर को इसी तरीके से कट करेंगे, और स्रंट से सॉर्ड बैंक से हेर कट करने वाली हैं, तो भी देख लीजेगा, तो इस तरीके की तो आप इस तरही किसे हेर कट कर सकते हो काफी प्यादा लगता है कि बहुत ज्यादा इनके बार उल्जे हुए थे तो आप देखते हैं साइड में गाइडलाइन दिख दिए उसके अकॉर्डिंग हेर को कट करना है ऐसे मैंने वीडियो को जादर जूम नहीं किया ताकि आपको अच्छे से दिखे अब सेम इसी तरीके से फ्रेंट के थोड़े थोड़े हेर चोड़े चोड़ देंगे बाकी बचे हेर को कट कर देंगे बार-बार कॉम करना पड़ रहे कि इनके हेर काफी जदा उलच जा रहे है इस तरीके से थोड़े से हेर छोड़ दिए जोगी फ्रेंट का कट करना है हेर का फ्रेंट जो बैंस कट करना उसके लिए यह टू यह इसे पार्टिंग लेकर कोडी को भी कट कर देंगे तो यह पुरा कट हो चुका है अभी दूसरी साइड भी देख लेते हैं अब देख लेते हैं कितना इस तरीके से आपको कट करना है दूसरी साइड से भी इस तरीके से मैंने कॉम कर लिया है जितना बैंक कट करना है उतना ही या फ्रेंट मेरा कि बाकी है को आप कट कर लीजिए प्रेंट कर रही हूँ तो यहां से मैं अच्छे से कॉम कर रही हूँ आप देख सकते हैं पूरा है एक दम इकवाल है पीछे से आगे से अभी फ्रेंट का कट करेंगी फ्रेंट के लिए मैं पूरे हैर्स को इस तरीके से कॉम कर रही हूँ जो भी हैर हमने छोड़े थे और आइब्रो जो हमारी होती है उसके जस्ट नीचे से बहुत ही ध्यान से कट कीजिए आपके कस्टमर के आइस पर नहीं लगनी चाहिए अगर आपको दिक्कत हो रहा है तो आप आगे से फ्रंट से कोई गत्ता वगएरा रख लो ताकि कस्टमर के आइस पर बिल्कुल भी नहीं लगे पहले में नीचे का लेंध अपना इकवल कर लूँगी दोनों साइड से अभी यहां के अज़ेस्ट आइब्रो के थोड़ा सा नीचे से मतलब आइस के पास से कट करना है तो बिल्फिल ध्यान से कट किजिएगा बच्चों को एकदम कमफर्टेबल रखिए इन तो आपको भी कट करने में दिक्कत होगी अभी यह बोल दहीं थी क्यों चोटा कीजिए बट अच्छा नहीं लगता आप इतना ही लेंसर किया अगर आपको इत्रा ही किस्वार्ट बैंक्स चाहिए तो और यहां से थोड़ा सा तीरच्छे में इस तरीके से आप कट कर दो कि कि दूसरी साइट से भी सेम इसी तरीके से आपको कट करना है कि बहुत ही प्यादा लगता है बच्चों पीस तरीके का कट कि देखिए कितना प्यारा इनका बैंक्स भी लग रहा है तो आप अगर कोई बच्ची आजया है कि लिए तो आप इस तरीके का हैर कट ज़रूर शाय किजिएगा अब पीछे के बालों को मिला कर देख लीजिए कि अच्छे से कटिंग होई है या नहीं प्रेंट का तो लगभग बहुत अच्छा लग रहा है तो बैक से बहुत करते हो तो बैक से किस तरीके से आप कट करोगे तो परफेक्ट आएगा वह मैं आप लोग को बता रहेती हूं प्रेंट का परफेक्ट कर लिया है चेक कर लो एक बार कहीं से छोटा बढ़ा तो नहीं है तो इनका सब कुछ ठीक था जहां पर चोटा बढ़ा लग रहा है वहां से आप कट कर लो इस तरीके से हैर को उठाओ उपर की तरफ क्लचर लगा दो मैंने भी क्लचर नहीं लिया हुआ था तो मैं बिच्चे से ही बोल दूंगी उपकर लेंगी बालों को अपने कि और यह वाला नीचे वाला है आफ़ा फिंच तक छोटा कर दो इससे क्या वहर की जब आप हैर खुला रखेंगे ना तो बहुत ही अच्छा सा लूप आता है और फिनिसिंग बहुत अच्छी दिखती है तो नीचे वाल हैर को आफ़ा फिंच तक कट कर दोगे और फिर सबसे मुड़ेगा भी नहीं और बहुत अच्छा सा जैसे लगता है अपने हैर सेट कियो है इस तरीके का लुक आजाता है कि तो आप चरूर ट्राइब कीजेगा इस तरीके से कि अगे तो आल मस्ट इनका हेयर कट ड़न हो चुक है है कि आप लोग बताएगे कि आपको इनका हेयर कट कैसे लग रहे है वाव कि अपने देखी लिया और फुलोर पी कितने हेयर गिरे थे वह इस तरीके से अगरें का पफ बनाएंगे और फ्रंट से ऐसे लुक रहेगा तो बहुत ही प्यादा लगए हेयर बेंट पे भी बहुत अच्छा लगए यह कट हुए तो आई हूँ आप लोग वीडियो किजिए चैनल को सब्सक्राइब किजिए इंस्टागान पर फोलो कर लिजेगा इंस्टाइडी है प्रित्तिवारी 24 और जड़ ज़्यादे वीडियो को सेयर किजेगा और इंडिया नीटूबर प्रित्तिवारी चैनल पर जाके जरूज जैक किजिए अच्छी लगए तो किया और मिलते देख विजए अपना ख्याद लगिए और मुझे इसी सपोर्ट के चाहिए ज़ी बाइबाए